वेलकम टू टिफेंस क्लास्टों दोस्तों आपका आरपीयप कॉंस्टेबल का रिजल्ट आ चुका है इसको चेक करने का तरीका और आप देखे पहले आपको सिंपल रिजल्ट पर जाना है चेका रिजल्ट पर क्लिक करने बाद ऐसे पूरा फेस कॉलिक आएगा तो उसमें आ तो आपके PFT की देठ है वो अरेल के फॉस्त विक में स्टाट हो जाएगा ठीक है अर टोटल बच्चे से हजाबoqu साथ25 जो है इसे करकर हमको जिस गृप काप इकॉर्पकर आप अब बात करते हैं किस गुरूप की कड़ाफ कितनी रही है और इसके पहले जो कहे रहे थे 65, 70, 80 पे उससे काफी आगे कड़ाफ गई है हम लोगों की काफी आगे कड़ाफ निकल चुकी है अब देखिए पहले हम सुरू करते हैं गुरूप A की जो गुरूप A की कड़ाफ है वह जर्नल की गई है आपकी 94 OBC की गई है 91 SC की कहई है आपकी 73 ST की गई है 69, ये Group A की कटाफ है, ठीक है? अम बात करते हैं, Group B की ठीक है? Group B की जो कटाफ है आपकी वह जर्नल की गई है 90 OBC की आपकी 86 ST की गई आपकी 74 और ST की गई आपकी 72 यह आपकी गुरूप P की कटाफ है और वहीं बात करते हैं गुरूप P की गुरूप P की जो कटाफ है आपकी वो गई है 87 जनल की O, B, C की गई 85, ST की गई 70 और ST की गई 65 यह आपकी गुरूप P का कटाफ है अब बात कर लेते हैं लास्ट आपका गुरूप P का यह गुरूप P का क्या रहा है चीक है जो गुरूप P का कटाफ है वो जनल की गया है 90 O, B, C का गया है 86, ST का गया आपका 74 और बात करते हैं ST का 20 क की गई आपकी 72 नमबर ठीक है तो आपको बता तो दोस्तों की इसका भी एक अब लिष्ट और आने वाला है मतलब इसकी SECOND LIST भी आईगी आईगी क्योंकि जो और 2nd list आएगे आपकी यह मैं 1st week में मैं 1st week में आपके जो 2nd list आने वाला है और मैं 1st week में आएगा और इसका आप पर बताते हैं जो बच्चे qualified हो रहे हैं 50 एक बार फिसकर में ड़ड़ाए जा रहे हैं लेका जो selection weight से आपका 5 6 कहीं कहीं तो किसी किसी बैज में 2 या 3 ठीक है तो इस हिसाब से देखें तो 8000 बैकेंसी है तो एभी एक लिस्ट और आनी की समाहना आए ठीक है तो आप अपने तयारी को जारी रखें अगर आपको ये वीडियो थोड़ा पसंद आया हो तो प्लीज इस चैनल को ज